Good morning everyone, welcome to PK JPSC and BPSC channel. PK JPSC और BPSC Channel में आपका स्वागत है। सो, आज का lecture है अप्रैल और मई का Current Affair. सो जनवरी, फरवरी और मार्च का Current Affair मैं ऑलरेडी अपलोड कर दिया हूं अपने यूट्यूब चैनल में, प्लीज do watch. देखिए, मैं जब Current Affair बोल रहा हूं तो ये BPSC यानी Bihar का लोकल Current Affair है, जो कि Bihar के लोकल में हुआ है, ठीक है। So it's not all India current affair, इसीलिए ये वीडियो बहुत छोटा होगा। और मैं क्यों अप्रैल और मई दोनों का Current Affair एक ही वीडियो में कर रहा हूं, because अप्रैल में उतना इंपॉर्टेंट Current Affair मेरे को मिला नहीं जो Bihar में हुआ हो। सो, मैंने कंबाइन कर दिया अप्रैल और मई दोनों का Current Affair. सो चलिए अपनी क्लास हम शुरू करते हैं। ओके, तो पहला Current Affair है Bihar and Tripura governor Devanand Konwar passed away. So ये है पहला Current Affair. अगर आप देख सकते हैं ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, आपको लगेगा Bihar और त्रिपुरा के गवर्नर थे जो ओल्ड गवर्नर थे एक्चुअली देवानंद कोनवार, उनकी <clears throat> मृत्यु हो गई आसाम में। सो ये अप्रैल में एक ही न्यूज है जो थोड़ा सा इंपॉर्टेंट मेरे को लगा, अदरवाइज और कोई भी इंपॉर्टेंट न्यूज नहीं है। So let's talk about May का Current Affair. <clears throat> मई के Current Affair में अच्छे खासे न्यूज है, क्योंकि मई के Current Affair में मई में बजट भी आया था Bihar में, तो इसलिए अच्छे खासे न्यूज हैं थोड़े थोड़े। सो, सबसे पहला न्यूज हम लोग देखते हैं जो कि ministry of consumer affair and food and distribution से है। सो, ठीक है, ministry of consumer affair and food and distribution से रिलेटेड है। तो आपको पता होगा अगर आपने अच्छे से Current Affair तैयारी की है तो there is something called one nation one ration card. ठीक है, एक राशन कार्ड पूरे इंडिया में वैलिड होगा, अकॉर्डिंग टू गवर्नमेंट ने ये बोला है। सो, धीरे धीरे सारे स्टेट इसमें इस स्कीम से जुड़ते जा रहे हैं। तो एक मई 2020, एक मई 2020 यानी लेबर डे के दिन, अगर आपको पता हो कि एक मई is a labour day के दिन यूपी, Bihar, पंजाब, हिमाचल प्रदेश, दादर एंड नागर हवेली एंड दमन एंड दीव ने इस स्कीम से दे इन जुड़े। ठीक है, तो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि अब Bihar भी, Bihar भी लोकल के लिए इंपॉर्टेंट क्या है कि अब Bihar भी, even Bihar is now actually involve in one nation one ration card scheme. ठीक है, ओके, मैं आपको ये भी बता देता हूं, एक अगस्त दो, एक हजार दो, एक अगस्त दो हजार बीस तक 24 स्टेट इंडिया के one nation one ration card scheme से जुड़ चुके हैं। ठीक है, let's do next current affair. Okay, मैंने जैसे मैंने बोला कि इस मंथ अब Bihar के इकोनॉमिक्स यानी फिनेंस मिनिस्टर ने बजट पेश किया Bihar के <clears throat> विधानसभा में, तो उन्होंने बजट पेश किया दो लाख ग्यारह हजार सात सौ इकसठ करोड़ का। ये फिगर इंपॉर्टेंट है, फिगर बहुत बार पूछता है। दो लाख ग्यारह हजार सात सौ इकसठ करोड़ का बजट बजट सुशील मोदी ने पेश किया। ओके, और इनका जो प्रायोरिटी एरिया क्या क्या था, प्रायोरिटी एरिया भी देखना है तो प्रायोरिटी एरिया है एडुकेशन ऑब्वियसली, ठीक है, यानी शिक्षा, हेल्थ केयर, ठीक है, इंफ्रास्ट्रक्चर, ठीक है, तीन प्रायोरिटी एरिया है, एडुकेशन, हेल्थ केयर और infrastructure. <clears throat> Okay, so according to Sushil Modi कि हमारा जीएसडीपी यानी जीडीपी Bihar का, उसको ग्रॉस स्टेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट बोला जाता है, वो होगा नेक्स्ट, वो उन्होंने अनुमान लगाया कि six eight five seven nine seven, ठीक है, six eight five seven nine seven crore होगा Bihar का जीडीपी दो हजार बीस इक्कीस के लिए, ठीक है। Let's see कितना होता है। ओके, और फिस्कल डेफिसिट भी इंपॉर्टेंट है, BPSC पूछ सकता है कि फिस्कल डेफिसिट का टारगेट क्या है Bihar गवर्नमेंट का, तो 2.97% है जीएसडीपी का, 2.97% जीएसडीपी का है फिस्कल डेफिसिट का टारगेट। I hope कि गवर्नमेंट पूरा कर ले। ओके, और सबसे ज्यादा इंक्रीज एलोकेशन किसमें हुआ, किसमें सबसे ज्यादा पैसा इंक्रीज किया गया? जैसे पिछले साल जितना भी पैसा सारे स्कीम में लगाए गए थे उस स्कीमों में सबसे ज्यादा इंक्रीज किसमें हुआ, तो अगर आप देखें तो वाटर सप्लाई में सबसे ज्यादा इंक्रीज हुआ है, नेक्स्ट है सैनिटेशन में इंक्रीज हुआ है, ठीक है, हाउसिंग में और अर्बन डेवलपमेंट में इंक्रीज हुआ है। तो तीन department, water sanitation, water sanitation, housing and urban development में सबसे ज्यादा पैसे को बढ़ाया गया है। और सबसे डिक्रीज किसमें किया गया है, एनर्जी सेक्टर में, 48% पिछले साल के मुकाबले 48% पैसा इसमें कम दिया गया है। सो याद रखिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, water supply sanitation house, water supply sanitation housing and urban development में पैसा सबसे ज्यादा बढ़ाया गया है और सबसे डिक्रीज किया गया है एनर्जी में। लेकिन नेक्स्ट क्वेश्चन होता है कि किस डिपार्टमेंट को, यानी किस एक्सप्लिसिट डिपार्टमेंट में या किस स्कीम में सबसे ज्यादा पैसा एलोकेट किया गया है, तो याद रखिए एडुकेशन में सबसे ज्यादा पैसा एलोकेट किया गया, शिक्षा में पैसा जो है सबसे ज्यादा एलोकेट किया गया है। और ये जो एक्चुअली टोटल बजट का 19.3%, 19.3% जो है टोटल शिक्षा पे पैसा दिया जाएगा 2020-21 में। तो ये बहुत बड़ा बात है, लाइक अराउंड वन बाई फिफ्थ, 20%, अराउंड 20% अब शिक्षा पे Bihar गवर्नमेंट खर्च करेगी। It's a good thing. Next है रूरल डेवलपमेंट। नेक्स्ट जो खर्च करेगी वो रूरल डेवलपमेंट पे खर्च करेगी। सो शिक्षा, so I am writing it here, education and rural development.
Rural development. Okay, so let's move to the next slide. और ओके, सो ये जो Current Affair का न्यूज है, ये दो जीआई टैग है जिसका नाम है शाही लीची। आपको ये पता होगा शाही लीची Bihar का बहुत फेमस है, शाही लीची एंड जरदालू, जरदालू आम मैंगो, ठीक है। तो एक्चुअली देखिए लॉकडाउन का समय हो गया, अब ये लॉकडाउन का समय हो गया तो ये जो डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क है वो टूट गया। तो, तो Bihar हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट ने क्या किया कि एक प्रपोज किया कि हम Bihar हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट ने प्रपोज किया कि इंडियन पोस्ट के साथ मिलके you know कि अब हम शाही लीची और जरदालू मैंगो सप्लाई करेंगे दूसरे, बहुत शाही लीची तो दूसरे स्टेट में भी और दूसरे और जरदालू मैंगो भी कुछ दूसरे स्टेट में इनको सप्लाई किया जाएगा with help of Indian post. तो <clears throat> ऑब्वियसली इंडियन पोस्ट क्या करेगी, लॉजिस्टिक यानी लॉजिस्टिक यानी उसको सप्लाई करेगी और डिलीवर करेगी। लेकिन मिनिमम बुकिंग अगर आपको बुक करना है तो दो किलोग्राम का बुकिंग होगा और मैंगो को बुक करना है तो पांच किलोग्राम मिनिमम, लीची दो किलोग्राम और मैंगो यानी आम पांच किलोग्राम। तो ये इंपॉर्टेंट है शाही लीची, <clears throat> ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एक्चुअली। शाही लीची जो है को जीआई टैग मिला था 2018 में, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, I am sorry for that. और जरदालू मैंगो, जरदालू मैंगो का जो को जीआई टैग मिला था वो भी 2018 में मिला था और उसी साल कतरनी राइस और मगही पान को भी जीआई टैग मिला था। तो 2018 में शाही लीची, जरदालू मैंगो, कतरनी चावल और मगही पान को जीआई टैग मिला था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत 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 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सो ये क्वेश्चन पूछ सकता है। Okay, so let's move to the next slide. Okay, ये है सैंपल रजिस्ट्रेशन सिस्टम से आ, ने एक रिपोर्ट दिया 2018 में, इन्होंने रिपोर्ट निकाला, सॉरी 2019 में रिपोर्ट निकाला 2018 का। <clears throat> तो इसमें इन्होंने बताया आईएमआर क्या है इंडिया का, एमएमआर क्या है, तो ये थोड़ा सा देख लेते हैं, इंपॉर्टेंट है। हालांकि ये जो मैं बताने वाला हूँ ये मोस्टली इंडिया, होल इंडिया का होगा। तो पहले आईएमआर का डिफिनेशन हमको पता होना चाहिए, उसका, उसको डिफाइन कैसे करते हैं ये पता होना चाहिए। तो आईएमआर मतलब इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट, ठीक है, इंग्लिश में इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट बोलते हैं, हिंदी में शायद शिशु मर, मरण दर बोला जाता है। तो आई इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट का जो कैलकुलेशन होता है वो डेथ 1000 लाइव बर्थ, अगर 1000 लोग, 1000 बच्चे पैदा हुए तो उसमें कितने लोग, कितने बच्चे मर गए, तो is known as एक साल में, उसको बोला जाता है IMR, infant mortality rate. Okay, <clears throat> तो देखिए नेशनल एवरेज एक्चुअली 2017 में 33 था, मतलब हर हजार बच्चे पैदा होते थे उसमें 33 बच्चे मर जाते थे 2017 में। थोड़ा सा इंप्रूवमेंट हुआ है, 32 हो गया। अब जो है, अब ये इंप्रूवमेंट हो गया, 32 हो गया, मतलब अब, अब 2018 में, अभी 2019 का रिपोर्ट नहीं आया है, वो अभी शायद 2021 में आया। 2018 में 32 बच्चे हर 1000 बच्चे में जन्म में मर जाते थे। ओके, रूरल और अर्बन का भी थोड़ा है, रूरल और अर्बन, रूरल देखिए 2009 की हम बात करते हैं, आज से अराउंड 10-12 साल पहले, 10-11 साल पहले, 10-11 साल अगर आप पहले देखें तो <clears throat> जो बच्चे पैदा होते थे उस वो 55 लोग, 55 बच्चे मर जाते थे एवरी 1000, मतलब आईएमआर जो इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट था वो 55 था और 2018 में 36 हो गया। तो ये एक्चुअली इंप्रूव्ड है रूरल एरिया में, रूरल एरिया की बात कर रहा हूं, ठीक है। सो और अर्बन एरिया में जो 2019 में 34 लोग बच्चों की मृत्यु होती थी और अब 2018 में 23 लोग बच्चों की मृत्यु होती है, तो ये भी इंप्रूवमेंट है, good, it's a good news. Okay, so ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि मैक्सिमम आईएमआर कौन से स्टेट में है, तो एक्चुअली मैक्सिमम आईएमआर मध्य प्रदेश में है, जो 48 बच्चे हर 1000 बच्चे जब वहां पैदा होते हैं तो मर जाते हैं। ओके, मिनिमम आईएमआर, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नागालैंड में है। नागालैंड छोटा स्टेट है लेकिन मिनिमम आईएमआर नागालैंड में सिर्फ 4 बच्चे वहां एवरी 1000 बच्चे जो पैदा होते हैं उसमें मरते हैं। ओके, बेस्ट बड़े स्टेट में, अगर बड़े स्टेट को देखा जाए तो बड़े स्टेट में बेस्ट परफॉर्मेंस है केरला का। केरला में हर <clears throat> 7 बच्चे मरते हैं एवरी 1000 बच्चे पैदा होने पे। और छोटे स्टेट में एक्चुअली नागालैंड, ऑब्वियसली नागालैंड 4 बच्चे मरते हैं एवरी 1000 बच्चे पैदा होते हैं। तो UT that is union territory में अगर देखें तो अंडमान एंड निकोबार का परफॉर्मेंस सबसे अच्छा है, उसका आईएमआर 9 है। ओके, सो थोड़ा सा Bihar का देख लेते हैं, ये तो इंडिया का था। तो Bihar में मेल चाइल्ड का आईएमआर 30 है और गर्ल चाइल्ड का आईएमआर 35 है। ये 2018 का रिपोर्ट है, लेकिन मेरे को कंबाइंड आईएमआर नहीं मिला। अगर आप कंबाइंड आईएमआर आपको मिला तो प्लीज आप कमेंट करें, ठीक है। ओके, <clears throat> बर्थ रेट की बात करते हैं। सो, जैसे ये हुआ IMR, that is infant mortality rate, तो बर्थ रेट क्या होता है? बर्थ रेट में ना हर बर्थ रेट का डेफिनेशन मैं बता रहा हूं, एक हर 1000 पॉपुलेशन में कितने लोग का जन्म हुआ, मतलब कितने बच्चों का जन्म हुआ, मेल और फीमेल दोनों, is known as actually birth rate, उसको बर्थ रेट बोला जाएगा। ओके, तो नेशनल एवरेज अगर 2019 में देखें, सॉरी 2009 में देखें, ठीक है, आज से 11 साल पहले, तो 22.5% था और आज 2018 में, मतलब 2 साल पहले, 20% है। मतलब इट्स गुड न्यूज कि बर्थ रेट घटा है, लेकिन फिर भी ये भी बहुत ज्यादा है, बीस पर, बीस प्रतिशत भी बहुत बहुत ज्यादा है बर्थ रेट। ओके, <clears throat> लेकिन आपको ये याद रखना है 2009 में 22.5% था और अब घट के 20% हो गया है। ओके ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है हाईएस्ट बर्थ रेट। सबसे ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, Bihar में भी पूछ सकते हैं क्योंकि ये रिलेटेड है Bihar से। देखिए हाईएस्ट बर्थ रेट कौन से स्टेट में है, तो अपना Bihar अव्वल नंबर पे आता है, 26.2%, ठीक है, 26.2%। और अगर लोवेस्ट बर्थ रेट हम लोग देखें तो लोवेस्ट बर्थ रेट है अंडमान एंड निकोबार आइलैंड का, जो कि 11.2% है, ठीक है। So <clears throat> so guys that's it from my side and I will do current affair of this was from this was from April और मई का था, तो जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर एंड दिसंबर, इवन दिसंबर क्योंकि 28 दिसंबर के आसपास एग्जाम होगा। I will upload it in my channel, please do watch, ठीक है। आप उसको देखें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स से, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को, और कोई भी प्रॉब्लम है, कोई भी इश्यू है, प्लीज डू कमेंट। और अगर आपको एक्सप्लिसिट, आप चाहते हैं कि मैं किसी एक्सप्लिसिट वीडियो, कोई एक्सप्लिसिट टॉपिक पे वीडियो बनाऊं, तो मैं वो भी बनाऊंगा। Please do subscribe to my channel, stay updated. Bye bye, enjoy.